पार्ट पंद्र, संस्कृते विज्ञानम, विज्ञानम विना असमाकम जीवनम असंभव एव, वैज्ञानिकानु संधानानी मानव जीवनम सरलम सुखदम च कुर्वंती, प्राचीन भार्त्य वैज्ञानिकी परंपरा, अतीव सुदेर्गा आसीत, वैदिक काला दारभ्य एव वैज्ञानिक परंपरायाह, उदाहनानी वयम द्रश्टुम शक्नुमह यथा रिग्वेदे प्रतमे एव मंडले उक्तम, त्रिनाभी चक्रम जरम नर्वम यत्रेमा, विश्वा भुवनानी तस्थुह, रिग्वेदः, आर्य भटेन, अपिस्व ग्रंथे आर्य भटिये लिखितम, यत ग्रहनम कदा कथम च भवती, तद विश्य संपूर्णम वैज्ञानिकम कारणम तेन दत्तम, छाद्यती शशी सूर्यम, शशिनम महती च भूच्छायाह, आर्य भटियम गोल पादह, सूर्य सिध्धांत पुस्तके तु भूमेह अधि ही 326 ग 107 दंडाह अपिदत्ता अस्ती, रिक सहिता मध्य तु प्रकाशस्य गति संदर्भे अपि उक्तम अस्ती, अगस्त सहितायाम विद्युत विश्य अपिलिखितम वर्तते, वैशेशिक दर्शने अपि गतेह, नियमा नाम स्पष्टम उल्लेखम अस्ती, ततकाल संस्कृती साहित्य तु अध्यत नियम ज्यानम अपि अस्ती, यथा अग्नियानम अर्थात व्योम यानम दीरखाह नौकाह च विश्य अपि भ्रिगु सहितायाम व्रिहत वर्ननम प्राप्यते, जले नौकेव यानम स्याद भूमियानम रथम स्मृतम, आकाशे अग्नियान च व्योम यानम तदेव च ब्रिगु सहिता तथा च विमान शास्त्रे नामनी ग्रंथे तु सूख्ष्म रूपेण लिखित मस्ति यद। अस्माकम प्राचिनेशु शास्त्रेशु शुन्यम इत्यसे दश्मान पद्यतिम तथा च तस्य जनकम आर्यभटम कह न जानाती। शरीरानाम अव्यवानाम शल्य चिकित्सा तथा च पर्खन लिशिशो उत्पत्ति ही इत्यादिकम अपिवर्तते। वनस्पति विज्ञानम भवतु, क्रिशि विज्ञानम वा योग शास्त्रम भवतु, गनित शास्त्रम वा प्राचेन भारते, व्यज्ञानी की प्रगती ही अति उत्तमा आसीत। आधुनिक कालस सर्वाधी की महत्वपूर्णा उपलब्धी ही यांत्रिक विकासह अस्ति, यांत्रिक विकासेन विज्ञाने नवीना नाम अनुसंधाना नाम, मार्गः प्रशस्तह अभवत, यथा रेल यानम, रेडियो, दूरदर्शन, संगड़क, दूर्वानी, जंग दूर्वानी त्यादिनाम, विकासेन विकासस से परिभाशा, एव परिवर्तिता, अस्माकम प्राचीना अर्वाचीना च, सुदीर खा, परंपरा कार्नात, अध्यतनिये विश्व पटले, भारतस इस्तितिह, अतीव उत्तमा अस्ति, ध्यातव्यम जो लिंग वचन वा विभक्ति विशेश की होती है, वही लिंग वचन विभक्ति विशेशन की भी होती है, संस्कृत में कहा जाता है कि यद लिंग यद वचनम याच विभक्ति ही विशेश अस्य तद लिंग तद वचनम साच विभक्ति ही विशेशन अस्य